शेहर के सुखेर थान शेत्र में बीती रात पैसिफिक हॉस्पिटल भीलो का बेदला के नजदीक सड़क हाथसे में एक युवक की मौत हो गई बताया गया कि मृतक की बहचान साबिर हुसेन निवासी छीपा कॉलोनी आयर के रूप में हुई है जो की जोमेटो के लिए डिलिवरी बॉय का काम करता था बीती रात गटना से पहले साबिर डिलिवरी करकर हॉस्पिटल से लौट रहा था हॉस्पिटल से कुछ दूर आने पर पीचे से आ रही एक तेज गती आल्टो कार ने उसकी मोटर साइकल को टक कर मार दी जिसके बाद वह गंबी रुप से घायल हो गया और उसकी मोके पर ही मौत हो गई मोके पर मौजूद लोगों ने उसे हॉस्पिटल पहुचाया लेकिन डॉक्टर्स ने उसे मरत खोशित कर दिया जिसके बाद उसके शव को मुर्दा घर में रखवा दिया गया तो वही उसके परीजनों ने सुखेर थाने में कार चालक के खिलाफ रिपोर्ट भी दर्ज कराई गटना के बाद कार चालक अपनी कार को मौके पर ही छोड़ कर फरार हो गया जिसे पुलिस ने अब अपने कबजे में ले लिया और इस मामले की जाज भी शुरू कर दी तो वही आज शुकरवार को मौतक के शव का पोस्ट मौटम भी करा दे गया